नमस्कार बच्चों, आज हम डिस्कस करेंगे क्लास टेंथ हिस्ट्री के हमारे first chapter the rise of nationalism in Europe, यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय। इस चैप्टर की Mostimportant Dates. ज़्यादातर स्टूडेंट्स के लिए हिस्ट्री मतलब बोरिंग सब्जेक्ट, हिस्ट्री मतलब डेट्स। वैसे होता भी कुछ ऐसा ही है, हिस्ट्री में काफ़ी सारी डेट्स दी जाती है और इसीलिए काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जिनको हिस्ट्री बोरिंग लगती है। और ये जो डेट्स होती है वो हिस्ट्री का सबसे डिफिकल्ट पार्ट होता है, इसको याद करना मुश्किल होता है और ये और ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाती है अगर ये डेट्स, ये इवेंट सीक्वेंस के अकॉर्डिंग ना हो। फर्स्ट जो हमारा चैप्टर दिया गया है Nationalism in Europe, इस चैप्टर के साथ भी कुछ ऐसा ही, यहाँ पे डेट्स दिए गए, बहुत सारे इवेंट्स दिए गए, लेकिन ये सारे इवेंट्स है वो एक साथ मिक्सअप हो गए क्योंकि ये आगे पीछे चलते हैं, सीक्वेंस के अकॉर्डिंग नहीं चलते। और दूसरा, ये जो डेट्स दी जाती है वो एक साथ नहीं दी जाती, कहीं पे हमें एक साथ चाहे वो गूगल कर लें या फिर हम कोई भी हेल्प बुक ले लें तो वहाँ पे हमें एक साथ सीक्वेंस के अकॉर्डिंग ये डेट्स नहीं मिलती, इसलिए हमें इनको याद करना, ये रिवाइज करने में काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स होती है। और इस बार क्योंकि आपका टर्म वन का जो एग्जाम है या फिर हम बात करें NTSE एग्जाम की, तो वहाँ पर ये डेट्स काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, स्कोरिंग भी होती है। तो यहाँ पर मैं वो सभी डेट्स जो इस चैप्टर की है सीक्वेंस के अकॉर्डिंग लेकर के आया हूँ ताकि आप अच्छे से इनको रिवाइज कर पाओ। इसके लिए आपको क्या करना है, इनको नोट डाउन कर लेना है, किसी नोटबुक के ऊपर या बुक के ऊपर आप नोट डाउन कर लीजिए ताकि आप इनको थ्री फोर टाइम्स रिवाइज कर पाओ। जहाँ तक इन डेट्स की बात है तो इनमें से फिफ्टी परसेंट डेट्स आपको ऑलरेडी पता है, फिफ्टी परसेंट के आसपास डेट्स है जो आपको रिवाइज करनी है और वो होपफुली इस वीडियो के बाद आप अच्छे से अगर इनको समझ लोगे तो सीक्वेंस के अकॉर्डिंग आपको याद भी हो जाएगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस चैप्टर की। जहाँ तक इस चैप्टर के कंटेंट की बात है तो इस चैप्टर को हम डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं, हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों में दो पार्ट में हमने डिस्कस किया था, नियर अबाउट टू आवर्स के आसपास के वीडियोस बनते, लेकिन डिटेल चैप्टर को हमने कर लिया था। उसके बाद आपके लिए फिफ्टी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम लेकर के आए थे, वो क्वेश्चंस जो आपके NTSE प्लस, अ, जो प्रीवियस ईयर्स के Board एग्जाम्स है उसमें रिपीट हुए थे, यानी कि वन मार्कर क्वेश्चन थे, तो वो हमने किए थे। उसके बाद एडिशनल जो वन हंड्रेड क्वेश्चन और बनते हैं इस चैप्टर के MCQs, वो हमने दो दिन पहले पब्लिश कर दिए थे। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा तो आपको प्लेलिस्ट में जाना है, प्लेलिस्ट में क्लास टेंथ और Social Science का जीनियस बैच मिलेगा जहां पर आपको ये सभी वीडियोस मिल जाएंगे। तो चलिए यहाँ डेट्स की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे ये जो चैप्टर स्टार्ट होता है वो सिक्सटीन एटी एट से स्टार्ट होता है, सोलह सौ अट्ठासी से लेकर के नाइनटीन फोर्टीन यानी कि उन्नीस सौ चौदह तक ये चैप्टर चलेगा। तो यहाँ पे सिक्सटीन एटी एट की बात करें तो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट, अ, इंसिडेंट, एक इवेंट होता है, वह ग्लोरियस रेवोल्यूशन, जिसको शानदार क्रांति बोलते हैं। ओके, इसको ब्लडलेस, अ, रेवोल्यूशन या फिर रक्तहीन क्रांति भी कहा जाता है क्योंकि इसमें कोई खून नहीं बहा रहा था, कोई लड़ाई नहीं हुई थी। इस ग्लोरियस रेवोल्यूशन में क्या होता है कि इंग्लैंड में जो मोनार्की सिस्टम था उसने अपनी पावर शेयर कर दी थी पार्लियामेंट के साथ, यानी कि वहाँ पे संवैधानिक राजतंत्र बन गया था, यानी चुनी हुई सरकार भी थी और राजा भी थी, संवैधानिक राजतंत्र आप भी आज भी है इंग्लैंड में, ब्रिटेन में। ओके, तो ये सोलह सौ अट्ठासी जो थी डेट, उस वक्त ग्लोरियस रेवोल्यूशन हुई थी।
और उस वक्त शानदार क्रांति हुई थी। इसको ये भी कहा जा सकता है कि ब्लडलेस रेवोल्यूशन हुई थी या रक्तहीन क्रांति हुई थी और इस वक्त संसद के हाथों में शक्तियां आ गई थी राजतंत्र से। ठीक, तो ये 1688 की डेट है जो आपको अच्छे से याद रखना है, यानी कि इसी डेट के साथ एक तरीके से ब्रिटेन के यूनिफिकेशन की जो प्रोसेस है उसकी शुरुआत होती है। उसके बाद जो नेक्स्ट डेट जो इस चैप्टर में है वो है 1707, 1707। ठीक, 1707 में क्या होता है कि act of union between Scotland and England was passed. जो एक्ट ऑफ यूनियन है वो पास होता है, पारित होता है। एक्ट ऑफ यूनियन से स्कॉटलैंड और इंग्लैंड के बीच में होता है और इसी तरीके से यहाँ पे जो United Kingdom of Great Britain है उसका गठन हो जाता है। यानी United Kingdom of Great Britain है उसकी यूनिफिकेशन की प्रोसेस हमने की है ना, तो उसकी शुरुआत किससे हुई थी? 1688 की जो ग्लोरियस रेवोल्यूशन है, शानदार क्रांति, उससे शुरुआत होती है। ओके, उसके बाद 1707 में इन दो देशों के बीच में समझौता हो जाता है और ये एक ही देश में शामिल होने के लिए तैयार हो जाते हैं। और ये किसका गठन होता है? Formation of the United Kingdom of the Great Britain है, उसका गठन हो जाता है। तो दोनों तरीके से पूछा जा सकता है कि एक्ट ऑफ यूनियन कब पास हुआ, तो भी आपको 1707 बताना है, या फिर United Kingdom of Great Britain है उसका गठन कब हुआ, उसकी फॉर्मेशन कब हुई, तब भी 1707 यानी कि 1707 आपकी डेट रहेगी। ठीक, उसके बाद 1785 और 86 इस डेट की भी बात की गई, हालांकि ये इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है एग्जाम के लिए। ये जो डेट है 1785 की बात करें तो जैकब ग्रिम, ग्रिम बंधु थे जिन्होंने लोक कथाएं लिखी थी, लोक कथाओं का संकलन किया था। हमने कहाँ पढ़ा है? रोमांटिज्म में इसको पढ़ा है, रोमानीवाद जो टॉपिक है उसमें इसके बारे में पढ़ा है। तो जैकब ग्रिम है उसका जन्म होता है 1785 में, 1785 में, और जो विलियम ग्रिम है उनका जन्म होता है 1786 में। ओके, तो 1785-86 में जो ग्रिम बंधु है उनका जन्म होता है। ठीक, उसके लिए डेट्स दी गई। उसके बाद जो नेक्स्ट डेट है वो है 1789 की। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट डेट है, लेकिन सभी को पहले से ही पता है 1789 को फ्रांस की क्रांति होती है, जुलाई 1789 को। ओके, और the first clear expression of nationalism जो था, Nationalism का विचार था, उसका स्पष्ट जो अभिव्यक्ति थी पहली बार, वो इसी रेवोल्यूशन में होती है। तो कई तरीके से पूछा जा सकता है डायरेक्टली, फ्रेंच रेवोल्यूशन कब हुई थी, तो ये 1789 में हुई थी, 1789 में हुई थी। या फिर पूछा जा सकता है कि जैसे the first clear expression of nationalism कब आया था, तो हमें 1789, 1789 को याद रखना है। ठीक, उसके बाद 1797, ये भी एक इंपॉर्टेंट डेट थी। नेपोलियन इन्वेड्स इटली, नेपोलियन है उन्होंने इटली पर हमला किया था, इटली पर आक्रमण किया था, और इसी के साथ नेपोलियनिक वॉर है वो बिगिन हो जाते हैं। यानी नेपोलियन के युद्ध थे, जो नेपोलियन के एक तरीके से एक युग है, युग है ना, एक एरा कह सकते हैं, तो उसकी शुरुआत हो जाती है 1797 से। ओके, उसके बाद 1801, ये एक इंपॉर्टेंट डेट है, बहुत इंपॉर्टेंट डेट है। 1801 में एक तरीके से जो यूके है, यूनाइटेड किंगडम ऑफ ब्रिटेन है, ब्रिटेन का यूनिफिकेशन कंप्लीट हो जाता है। Ireland was forcibly incorporated with the Great Britain. Ireland है उसको ज़बरदस्ती ग्रेट ब्रिटेन में शामिल कर लिया जाता है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट डेट है कि यूनिफिकेशन ऑफ ब्रिटेन कब कंप्लीट हुआ, तो 1801, 1801 में कंप्लीट हुआ। आयरलैंड को ग्रेट ब्रिटेन में कब शामिल किया गया, तो ये 1801 रहेगा। क्लियर। उसके बाद 1804, ये भी एक इंपॉर्टेंट डेट है, ये तो काफ़ी बार आपके एग्जाम में रिपीट भी हो चुकी है। सिविल कोड और नेपोलियनिक कोड है वो पास किया गया था या वो इनेक्ट हुआ था, लागू हुआ था 1804 में। नेपोलियन ने कुछ नए रूल्स एंड रेगुलेशंस लेके आए थे, वो सारे रूल्स और रेगुलेशंस कब लागू हुए थे, 1804 में। तो सिविल कोड या नेपोलियन कोड है वो लागू हुआ था 1804 में, 1804 में। उसके बाद जो नेक्स्ट आपकी डेट है वो है 1807। हालांकि इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन क्योंकि बुक में दिया गया तो हो सकता है इस टाइप का क्वेश्चन भी रहे। तो 1807 Italian revolutionary Giuseppe Mazzini was born. जो क्रांतिकारी थे इटली के मैत्सिनी, जिनको हिंदी में मैत्सिनी लिखा हुआ आपकी NCERT की बुक में, इंग्लिश की प्रोनाउंसिएशन की बात करें तो ये मेजनी रहेगा, मेजनी का जन्म हुआ था। ओके, 1807, तो ये आपको याद रखना। उसके बाद आगे बढ़ेंगे तो 1812, ये भी एक इंपॉर्टेंट डेट आपकी बुक में दी गई है, वो है Grimm brothers published their first collection of tales. जो ग्रिम ब्रदर्स थे उन्होंने लोक कथाओं का संकलन किया था, उनका कलेक्शन किया था, गांव में घूमे, लोगों से सुनी और उनको लिखा था उन्होंने। ओके, तो उसका पहला जो कलेक्शन था वो पब्लिश हुआ था कब, 1812 में, 1812 में। ग्रिम बंधुओं ने कहानियों का पहला संग्रह प्रकाशित किया था 1812 में। उसके बाद 1815, नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट डेट है आपकी 1815, battle of Waterloo and fall of Napoleon. 1815 में काफ़ी सारे इवेंट्स होते हैं। एक पहला जो इवेंट होता है वाटरलू की लड़ाई होती है और इसमें नेपोलियन की हार होती है। That was the last battle of Napoleon, Napoleon की अंतिम लड़ाई होती है। ओके, और फॉल ऑफ नेपोलियन, इसी के साथ नेपोलियन का पतन हो जाता है, यानी कि 1797 से जो नेपोलियन युग की शुरुआत हुई थी वो यहाँ पे आकर के खत्म हो जाता है, एंड हो जाता है। क्लियर। उसके बाद 1815 में और भी काफ़ी कुछ हुआ था। Vienna peace settlement, Vienna congress कह लीजिए, वीना कॉन्फ्रेंस कह लीजिए, वीना पीस ट्रीटी कह लीजिए, वो सब कुछ 1815 में होता है। नेपोलियन की हार के बाद जिन्होंने हराया था, किन्होंने हराया था, ब्रिटेन की आर्मी इसमें शामिल थी, पर्शिया की आर्मी, ऑस्ट्रिया, रशिया की आर्मी शामिल थी, इन्होंने मिलकर के नेपोलियन को हराया था। उसके बाद जो यूरोप था उसका ज़्यादातर हिस्सा किसके कब्जे में था, कंट्रोल में था नेपोलियन के। तो उसके बंदरबांट के लिए वीना कॉन्फ्रेंस होता है, वीना पीस ट्रीटी होती है। ये कब होती है? ये भी 1815 में होती है। जो मैटरनिक थे, चांसलर थे ऑस्ट्रिया के, वो इसके प्रेसिडेंट होते हैं उस वक्त। तो वीना कांग्रेस कह लीजिए, वीना संधि कह लीजिए, तो वो कब होती है? 1815 में। साथ साथ बुर्बो राजवंश है उसकी पुनर्स्थापना भी यहीं पर हो जाती है। बुर्बो राजवंश वही लुइस सिक्सटीन वाला, लुइस सिक्सटीन वाला जो राजवंश था जिसको उखाड़ फेंका गया था फ्रेंच रेवोल्यूशन के साथ, उसी राजवंश को दोबारा से गद्दी पे बिठा दिया जाता है 1815 में। तो 1815 में काफ़ी सारे इवेंट्स हुए थे। क्लियर। उसके बाद 1821 जो हमारी डेट दी गई, 1821 1821 में Greek struggle for independence begins, जो यूनान का स्वतंत्रता संग्राम है उसकी शुरुआत होती है। यानी ये स्वतंत्रता संग्राम है थोड़ा लंबा चलता है। तो यूनान जो था वो ओटोमन एम्पायर के अंडर में था, तो आज़ादी के लिए, क्योंकि यहाँ पर भी वो चिंगारी पहुँची थी, किसकी, राष्ट्रवाद की, नेशनलिज्म की चिंगारी पहुँची थी। तो यहाँ के लोगों ने वो एक बिगुल बुझा दिया था कि हमें आज़ादी चाहिए, तो उसकी शुरुआत 1821 में होती है। उसके बाद 1821 में नेपल्स रेवोल्यूशन होता है, यहाँ पे रेजोल्यूशन लिखा गया, रेवोल्यूशन होता है। ओके, नेपल्स की क्रांति होती है, रेवोल्यूशन कह लीजिए, रिवोल्ट कह लीजिए। ये नेपल्स की जो क्रांति होती है, नेपल्स और टू सिसलीज थे, इन्होंने जो स्पेन है उनके रूलर थे फर्डिनेंड, उनके खिलाफ ये क्रांति करते हैं। हालांकि सक्सेस तो नहीं मिलती, लेकिन एक तरीके से इंस्पायर करते हैं इटली के यूनिफिकेशन के लिए, बाकी जो फर्दर प्रोसेस थी उसके लिए। तो 1821 में नेपल्स की रेवोल्यूशन होती है, क्रांति होती है। उसके बाद 1824, 1824 भी डेट आपके चैप्टर में दी गई है। 1824, 1824 में English poet Lord Byron died of fever, यानी कि जो फीवर के कारण इंग्लिश पोइट थे लॉर्ड बायरन थे, वो कहाँ आए हुए थे, वो यूनान, ग्रीस का जो वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस था उसमें पार्टिसिपेट करने के लिए आए हुए थे। ग्रीस का जो वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस था उसमें भाग लेने के लिए आए हुए थे, और वहीं पर उनकी फीवर के कारण, बुखार के कारण उनकी डेथ हो जाती है। ये कब होता है, ये 1824 में होता है। उसके बाद जुलाई 1830 की डेट दी गई। जुलाई 1830 में first upheaval took place in France. France में एक बार फिर से क्रांति होती है। ओके, इसे जुलाई क्रांति के नाम से जाना जाता है। किस क्रांति के नाम से? जुलाई क्रांति के नाम से। और फ्रांस फिर से संवैधानिक राजतंत्र बन जाता है। तो दोनों टाइप से कि फ्रांस में जुलाई क्रांति कब हुई थी, तो 1830 में हुई थी। और फ्रांस फिर से संवैधानिक राजतंत्र कब बना, ओके, कब बना, तो ये बना 1830 में, जुलाई 1830 में, क्योंकि अब संविधान भी आ गया था कि वो राजा भी है वो एज इट इज रहेंगे। क्लियर। उस बाद 1831 की जो डेट दी गई है, 1831 में भी एक इंपॉर्टेंट इवेंट हुआ था कि जो मेजनी थे, Mazzini was sent to exile for attempting revolution in Liguria. Liguria में जो मेजनी है वो एक क्रांति करने की कोशिश करते हैं और इसलिए उनको देश निकाला दे दिया जाता है। ओके, निर्वासन दे दिया जाता है, यानी कि मेजनी को निर्वासित किया जाता है 1831 में। और इसी साल यंग इटली, जो उनका एक गुप्त संगठन था, सीक्रेट सोसाइटी था, उसका गठन किया जाता है। ओके, यंग इटली का गठन कब किया जाता है? 1831 में। उसके बाद 1832 बहुत इंपॉर्टेंट डेट है ये। 1832 treaty of Constantinople recognised Greece as an independent nation. कुस्तुनतुनिया की संधि होती है और उसके द्वारा यूनान की स्वतंत्रता को मान्यता दे दी जाती है, यानी कि फाइनली जो यूनान है वो आज़ाद हो जाता है। ओके, कब?
1832 में। कुस्तुनतुनिया क्या है? वैसे ये जो इस्तांबुल आपने मूवी देखी होगी मिशन इस्तांबुल, तो इस्तांबुल जो इस वक्त टर्की की राजधानी है, वही इस्तांबुल उस वक्त कुस्तुनतुनिया के नाम से जाना जाता था। तो ये 1832 का इवेंट था, यानी कि फाइनली ग्रीस को इंडिपेंडेंस मिल जाती है। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारी डेट रहेगी, नेक्स्ट डेट दी गई 1833। 1833 में जो यंग यूरोप है, founding of Young Europe in Bern, Bern में यंग यूरोप जो संगठन है उसका गठन किया जाता है। कौन करता है? मेजनी करता है। यंग इटली पहले उसका 1831 में, और उसके बाद 1833 में जो यंग यूरोप है उसका गठन किया जाएगा, किया गया था। उसके बाद है 1834। 1834 भी इंपॉर्टेंट डेट है, यानी कि हम जो यंग यूरोप यंग इटली की बात करें इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है कि इनका ईयर, लेकिन 1834 इंपॉर्टेंट है कि custom union Zollverein was found at the initiative of the Prussia, यानी कि पर्शिया की पहल के ऊपर जोलवेरिन एक शुल्क संघ था उसका गठन किया जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट डेट है, आपके Board एग्जाम में 2 से 3 बार रिपीट हो चुका है। तो जोलवेरिन का गठन कब किया गया या पर्शिया की पहल पर शुल्क संघ कौन सा था जिसका गठन 1834 में किया गया, तो वो था जोलवेरिन। ओके, उसके बाद 1845, सीधा हम काफ़ी आगे जाएंगे 1845 में। 1845 की डेट दी गई। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट रेवोल्यूशन होता है, हालांकि ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है डिटेल अगर चैप्टर की बात करें, लेकिन इंपॉर्टेंट आपके वन मार्कर क्वेश्चन के लिए। Weavers in Silesia led a revolt against the contractor. जो सिलेसिया के बुनकर थे उन्होंने ठेकेदारों के खिलाफ विद्रोह कर दिया था क्योंकि उनका बकाया था वो नहीं दिया जा रहा था। ओके, तो ये एक इंपॉर्टेंट डेट हो जाती है। 1845 में सिलेसिया में जो बुनकर थे, वेवर्स जो थे, उन वेवर्स ने ठेकेदारों के खिलाफ विद्रोह कर दिया था। उसके बाद 1848 में इंपॉर्टेंट डेट है ये, क्योंकि जब चैप्टर की शुरुआत होती है आपके NCERT बुक में तो इसी डेट के साथ शुरुआत होती है। French artist name Frederic Sorrieu prepared a series of 4 prints visualising democratic and social republics. 1848 में फ्रेंच कलाकार फ्रेडरिक सोरियो उन्होंने 4 चित्रों की एक श्रृंखला तैयार की थी। उसमें उन्होंने पूरे विश्व को लोकतांत्रिक और सोशल सामाजिक गणतंत्र के तौर पर दर्शाया था। ओके, तो ये 4 चित्रों की श्रृंखला फ्रेडरिक सोरियो ने कब तैयार की थी? ये 1848 में, 1848 में तैयार की थी। ओके, उसके बाद 1848 में एक और इवेंट हुआ था जिसके बारे में दिया गया, ये भी एक इंपॉर्टेंट डेट रहेगी। 18 मई 1848 को फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट या लिबरल्स रेवोल्यूशन होती है। फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट का आयोजन किया जाता है और उदारवादियों की क्रांति होती है। ये आयोजन क्या था कि फ्रैंकफर्ट में 831 जो पर्शिया के अलग अलग पार्ट से चुने हुए जो रिप्रेजेंटेटिव प्रतिनिधि थे वो इकट्ठे होते हैं और जर्मनी के एकीकरण का प्रयास करते हैं। हालांकि वो कामयाब तो नहीं होते, लेकिन एक इम्पोर्टेंट कह सकते हैं कि शुरुआत हुई थी जर्मनी की यूनिफिकेशन की। ओके, तो फ्रैंकफर्ट संसद कब होती है? 1848 में होती है। उदारवादियों की क्रांति भी इसे कहा जाता है, लिबरल्स रेवोल्यूशन, तो ये 1848 में होती है। उसके बाद 1859 Sardinia Piedmont succeeded in defeating the Austrian forces. 1859 को सार्डिनिया और पिडमांट है वो ऑस्ट्रियाई सेना को हरा देते हैं। सबसे बड़ा जो रोड़ा था इटली के एकीकरण के लिए वो ऑस्ट्रिया ही था। उसी ऑस्ट्रिया को धूल चटा दी जाती है 1859 में। ओके, उसके बाद 1859 to 1870 unification of Italy. हालांकि यूनिफिकेशन की अगर बात करें तो 1861 में लगभग सा काम पूरा हो चुका था, लेकिन जैसे टू आइलैंड्स ऑफ सिसिलीज है वो अभी तक नहीं हुए थे, तो ये कंप्लीट लंबी प्रोसेस चलती है। तो ये पीरियड कहा जाता है यूनिफिकेशन ऑफ इटली का, इटली के एकीकरण का पीरियड है। उसके बाद 1861 की डेट्स दी गई। 1861 में विक्टर एमनुअल सेकंड जो थे proclaimed king of united Italy, यानी जो संयुक्त इटली थी उसके सम्राट बनते हैं विक्टर एमनुअल द्वितीय। ओके, कब बनते हैं? 1861 में। ओके, क्योंकि 1861 में ऑलमोस्ट इटली का यूनिफिकेशन हो चुका था, ऑलमोस्ट हो चुका था टू सिसिलीज को छोड़ करके, ठीक। उसके बाद 1866 एक इंपॉर्टेंट बैटल लड़ी जाती है, आपके वन मार्कर में आ सकता है घुमा फिरा करके किसी तरीके से। 1866 में बैटल ऑफ सेडोवा होती है, Austrian army defeated by the Prussia. Sadowa की लड़ाई में पर्शिया ने ऑस्ट्रिया को हराया था। जैसे हमने पढ़ा कि जो जर्मनी का एकीकरण था उसके लिए सात वर्ष में, सेवन ईयर्स के उस टाइम पीरियड में तीन लड़ाइयाँ लड़ी जाती है। एक में डेनमार्क को हराया जाता है, एक में ऑस्ट्रिया को हराया जाता है और एक में फ्रांस को हराया जाता है। तो ये पहली लड़ाई थी, बड़ी लड़ाई थी। ओके, तो इसमें 1866 में सेडोवा की लड़ाई में पर्शिया ने ऑस्ट्रिया को हराया था। और सेडोवा की बैटल कब हुई इस टाइप से पूछा जा सकता है, तो 1866 में होती है। उसके बाद 1867 में हंगरी को स्वायत्तता मिल जाती है। Habsburg rulers granted more autonomy to the Hungarians, क्योंकि पहले जो हंगरी थी वो ऑस्ट्रिया के ही कब्जे में थी, ऑस्ट्रिया हंगरी एक साथ ही बोला जाता था। ओके, तो हंगरी को स्वायत्तता मिलती है, हालांकि ज़्यादा इंपॉर्टेंट डेट नहीं, आज तक नहीं आई है और इस बार भी शायद ना आए। उसके बाद 1870 ये एक इंपॉर्टेंट डेट रहेगी, 1870 1870, यहाँ पे सेडान की लड़ाई होती है। ओके, और ये जर्मन यूनिफिकेशन के लिए अंतिम रोड़ा होता है। ओके, तो battle of Sedan, France was defeated by the Prussia, यानी इसी लड़ाई के बाद ये श्योर हो जाता है, इंश्योर हो जाता है कि हाँ जर्मनी का अब यूनिफिकेशन होके रहेगा। तो सेडान की लड़ाई है, उसमें पर्शिया ने फ्रांस को हराया था, ये 1870 में होती है और इसी के साथ जर्मनी का यूनिफिकेशन ऑलमोस्ट कंप्लीट हो जाता है। 1871 यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी, जर्मनी का यूनिफिकेशन कंप्लीट होता है और ट्रीटी ऑफ फ्रैंकफर्ट होती है, यानी कि फ्रैंकफर्ट ट्रीटी क्या थी, ये यूनिफिकेशन के लिए थी कि जितने भी छोटे छोटे भाग थे उन्होंने यहाँ पे साइन किया था कि यस हम जर्मनी को ज्वाइन करना चाहते हैं। ओके, तो ये जर्मनी का एकीकरण है वो 1871 में होता है और फ्रैंकफर्ट जो ट्रीटी है बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी 1871 में होती है। उसके बाद जीन 1871, यानी कि 1871 ही डेट मान के चलिए। 1871 में पर्शियन जो किंग थे, पर्शिया के जो सम्राट थे, ओके, क्योंकि पर्शिया ने लीड किया था ना जर्मनी की यूनिफिकेशन की पूरी प्रोसेस को, William first was proclaimed German emperor, यानी कि पर्शिया के जो सम्राट थे, राजा थे विलियम प्रथम, वो जर्मनी के सम्राट बनते हैं 1871 में जर्मन यूनिफिकेशन के बाद। उसके बाद 1914 की डेट दी गई, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर है उसकी शुरुआत होती है जो 1918 तक चलता है। तो ये पूरी डेट्स थी, ज़्यादा नहीं है, उसमें से कुछ डेट्स हैं जो इंपॉर्टेंट जो मैंने साथ साथ बता दिए, कुछ डेट्स है जो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन वो भी आप एक बार देख लोगे तो अगर क्वेश्चन आता है तो आप अच्छे से कर पाओगे।
तो उम्मीद करता हूँ कि ये जो सेशन था, ये जो वीडियो था आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। अगर आपने, आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करना है और अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने टीचर्स के साथ इसको शेयर भी करना है। इसके साथ साथ हमने इस चैप्टर के 150 MCQs भी आपके साथ शेयर कर लिए। 50 सबसे पहले शेयर किए थे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, उसके बाद 100 थे वो दो दिन पहले शेयर किए। चैप्टर भी हमने कर लिया, रिवीजन का फॉर्मूला भी मैंने बता दिया कि आप कैसे करने वाले हो। एक वीडियो दो दिन पहले और पब्लिश किया था कि Social Science के रिवीजन को लेकर के आपकी स्ट्रेटजी क्या रहनी चाहिए, तो उस वीडियो को देख लीजिएगा ताकि आपको आइडिया लग पाए कि किस बुक में से क्या आने वाला है, कैसे हमें पढ़ना है और कौन से टॉपिक आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। इस सेशन में, इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.